का जो पिस्ता मैंगो से एक रेस्पी फ्रेंड्स आप पास मिनट में बनाकर तयार कर सकते हैं वीडियो को लाश तक वाश करिएगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जियर कमेंट करिएगा चैनल को प्रीस आप से रिक्वेस्ट है चैनल को सस्क्राइब कर दिजिएगा तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से बनाएंगे तो मैंगो से पास मिनट में आपका बनके तयार हो जाएगा तो देखिए सबसे पहले हम वीडियो को सुरू करने चल रहे हैं देखिए चाकू की सहायता से इस तरीके से हम काट लेंगे बीच में इस तरीके से मैं कट करना है तो इस तरीके से आसान तरीके से आप बना सकते हैं आप पास मिनट में मैंगो सेट को बना पाएंगे अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो देखिए सारा हाम जो है इस तरीके स्कटा है, तो निकल जाएग है अच्छी तरीके से, तो हम चम्मत की सहायता से इसे निकाल ले रहे हैं, यह देखिये, इसी तरीके हम पूरा हाम काटेंगे, उठीब देखे बहुर जल्दी मेंगोशेक मर बन के तैयार हो Jahren जाएगा, तो इस तरीके स से आप काटिए देखिए चमबची सहायता से अच्छी तरीके से इसका पल्प निकल जाएगा इस तरीके से आप निकाल दीजिए और जटपट आपको बन जाएगा और फेस्बुक पे देख रहें तो फालो करिएगा तो देखिए हम डाल दिये हैं मिक्सर जार में मिक्सर जार में डाल दिये हैं काजु डाल दे रहे हैं 7-8 और 7-8 जो है पिस्ता डाल दिये हैं दूद डालेंगे देखिए 200 ग्राम दूद हमारा है चीनी डालेंगे देखिए 50 ग्राम से थोड़ा सा ज्यादा चीनी हमारी है तो देखिए हम पीस लिए हैं अच्छी तरीके से आप देख पा रहे होंगे तिस तरीके से आप जट पर बना सकते हैं तो देखिए पीस लिए हैं अब हम सर्व करेंगे ग्लास में तो यह देखिए बर्ब को डाल दे रहे हैं यह देखिए इस तरीके से हम निकाल देंगे ग्लास में इस दूसरे गिलास में भी हम बर्व को डाले हैं और काजू पिस्ता के साथ हम इसे उपर से गार्निस कर देंगे और कुछ आम भी काट के रखे हैं उसको भी उपर से गार्निस कर देंगे ते देखिए थोड़ा हम बचा लिए थे हम तो उसे भी उपर से गार्निस कर ले रहे ह इस तरीके से आप बनाएं आपकी रेश्पी जटपर बनके तयार हो जाएगी अगर वीडियो अच्छा लगता है तो like, share, comment करिएगा फ्रेंट आपकी साइंड से रिक्वेस्टेए में सaking ब करिएगा ते देखिए सारा डाल दे रहें अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से हम कार्निस कर लिये हैं यह देखिए बनके तयार हो गया आप देख पा रहे हैं बहुत ही समदीजिए अच्छी ए रेस्पी बनके तयार हुई है आप देख पा रहे होंगे तो मिलते हैं नई वीडियो नई रेस्पी में थाइंग स्प्रेंट्स बाइ